नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel Jsd nursing academy में। दोस्तों, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना ताकि इसी तरह आपको Rajasthan Cho रिलेटेड हर एक अपडेट मिलती रहे। तो दोस्तों, बात करते हैं Rajasthan Cho Result की, जिसमें जारी होगा सी एच ओ भर्ती का परिणाम। रोक हटी, करीब 8000 पदों के लिए चौरासी हज़ार से ज़्यादा ने किया था आवेदन। जयपुर पत्रिका राजस्थान हाई कोर्ट ने कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर भर्ती 2020 का परिणाम जारी करने पर लगी रोक हटा दी है। कोर्ट ने 103 याचिकाओं को निरस्त निस्तारित करते हुए राज्य सरकार को 9 अप्रैल 2021 तक परिणाम जारी करने को कहा है। कोर्ट ने अभ्यर्थियों को दो सप्ताह में 7 अप्रैल तक अपनी आपत्तियां व प्रतिवेदन ऑनलाइन या ऑफलाइन दस्तावेज सहित देने को कहा है। सरकार को आपत्ति और दस्तावेजों पर विचार कर निस्तार निस्तारण करने को कहा है। अभ्यर्थी मेरिट सूची में आते हैं तो उनको चयन सूची में शामिल करने को कहा है। राज्य सरकार ने कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर भर्ती 2020 में 7,810 पदों के लिए भर्ती निकाली, जिसमें चौरासी हज़ार चार सौ सत्तर अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। मामले में योग्यता, ईडब्ल्यूएस आरक्षण सहित अन्य मुद्दों को लेकर भर्ती को हाईकोर्ट में चुनौती दी गई है, जिस पर कोर्ट ने भर्ती का परिणाम जारी करने पर रोक लगा दी थी। राज्य सरकार की ओर से अधिवक्ता विवेक त्यागी ने कहा है कि भर्ती परिणाम जारी करने पर रोक लगी होने की वजह से चिकित्सा व्यवस्था प्रभावित हो रही है। कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की कोरोना संक्रमण रोकने में आवश्यक व्यवस्था करने कोविड वैक्सीनेशन में महत्वपूर्ण भूमिका है। इस ऐसे में कोर्ट को परिणाम जारी करने पर लगी रोक हटानी चाहिए, जिस पर परिणाम जारी करने पर लगी रोक हटाते हुए अभ्यर्थियों को आपत्ति सुनकर उनका निस्तारण करने को कहा है। सरकार की ओर से अधिवक्ता त्यागी ने कहा कि 30 मार्च तक भर्ती नहीं करने पर सरकार पर 25 फीसदी पेनल्टी लगेगी। ऐसे में कोर्ट को पहले परिणाम जारी करने की अनुमति देनी चाहिए, जिस पर कोर्ट ने साफ किया है कि इस देरी के लिए एनएचएम को राज्य सरकार की ओर से कोई पेनल्टी नहीं देनी होगी। तो दोस्तों, राजस्थान सीएचओ भर्ती का रिजल्ट बहुत जल्द घोषित होने वाला है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि इसी तरह आपको Rajasthan Cho रिलेटेड हर एक अपडेट मिलती रहे। धन्यवाद।